जहां भी बीजेपी नेता मिले उन्हें टारगेट करो, उनकी पिटाई करो। ये कहना उन उपद्रवियों का था जिन्होंने छात्र के नाम पर agnipath yojna का ऐसा विरोध प्रदर्शन बिहार में किया कि लोगों की जिंदगी ठप हो गई, एक जगह से दूसरे जगह जाना मुश्किल हो गया, बच्चों की आंखों में आंसू और ट्रेन में बैठे लोगों के मन में डर पैदा कर दिया गया। और पता है आपको ये सब कहां और कैसे किया गया है? इन सब का श्रेय जाता है व्हाट्सएप ग्रुप को। व्हाट्सएप पर इन उपद्रवियों ने फ्यूचर फौजी के नाम से ग्रुप बनाया था और उसमें किस तरीके से बीजेपी नेताओं को टारगेट किया जा रहा था और क्या कुछ प्लान बनाया गया था, आपको बताते हैं। उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना। बिहार में करीब 48 से 72 घंटे तक इंटरनेट सेवा बाधित कर दी गई थी। जानते हैं उसके पीछे वजह क्या थी? वजह वो व्हाट्सएप पर बना ग्रुप था जिसका नाम तो फ्यूचर फौजी रखा गया था, लेकिन उसमें जो योजना बनाई जा रही थी कि किसी भी एंगल से वो फौजी नहीं बल्कि उपद्रवियों की नजर आ रही थी। पता है उस ग्रुप से क्या निकलकर सामने आया है? उसमें ये कहा गया है कि भूखे रह लो लेकिन सब कुछ जला दो, जो 108 रुपए हैं तुम्हारे पास उससे नाश्ता नहीं तुम पेट्रोल खरीदो और एक एक करके सब कुछ जलाओ, तभी हमारा आंदोलन सफल होगा। अब बताइए जिस ग्रुप में ऐसी बातें हो रही थी उस ग्रुप को हम क्या कहेंगे? इतना ही नहीं बल्कि सूत्रों से मिल रही जानकारी के मुताबिक agnipath yojna के जो विरोधी थे उन्होंने व्हाट्सएप पर ये योजना बनाई थी कि जहां भी बीजेपी नेता मिले उन्हें टारगेट करो और उनकी पिटाई कर दो। और इसी कथन को सच करने की आड़ में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष के घर हमला किया गया था। एक मीडिया रिपोर्ट से ये बात सामने आई है कि deputy CM Renu Devi सहित बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष sanjay jaiswal इन लोगों के घर पर हमला भी इसी ग्रुप में प्लान बनाकर किया गया था। बता दें, agnipath yojna को लेकर देश में अलग-अलग हिस्सों में मचे बवाल के बीच बेतिया में deputy CM Renu Devi के घर पर हमला हुआ था। इसके अलावा बिहार बीजेपी के अध्यक्ष sanjay jaiswal के घर भी हमला किया गया था। उनके घर को जलाने की कोशिश की गई थी। केरोसिन तेल और मोबिल छिड़क कर sanjay jaiswal के घर को जलाने की कोशिश थी। और अब जो बात निकलकर सामने आई है उससे ये साफ हो रहा है कि उस हमले का कनेक्शन पटना में बैठे उपद्रवियों से जुड़ा हुआ था। सूत्रों की माने तो पटना में बैठकर एक फ्यूचर फौजी के नाम से व्हाट्सएप पर एक ग्रुप चलाया जा रहा था, जिसके द्वारा छात्रों को हिंसक बनाने की कोशिश की गई। इतना ही नहीं बल्कि छात्रों को सरकार के द्वारा गलत और झूठी बातें कहकर भड़काया भी गया। ग्रुप में खुलेआम ये कहा गया कि 108 रुपए में 1 लीटर पेट्रोल लेना होगा, एक दिन नाश्ता हम सभी लोग नहीं करेंगे। आंदोलन सफल तभी होगा जब एक लीटर पेट्रोल हम खरीदेंगे और सब कुछ जला देंगे। ग्रुप के माध्यम से छात्रों के दिमाग में बार बार उपद्रव करने का जहर बोया जा रहा था और उसी का नतीजा हमें बिहार के सड़कों से लेकर रेलवे स्टेशन और बीजेपी नेताओं के घर तक देखने को मिला। ऐसे में आपको बता दें, जब से रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने agnipath yojna का ऐलान किया तभी से जोरदार विरोध प्रदर्शन इस योजना का जारी था और खासकर बिहार में ये प्रदर्शन इतना हावी हो गया कि यहाँ इंटरनेट सेवा को भी 20 जिलों में बाधित करना पड़ा। और अब जो व्हाट्सएप ग्रुप की बात निकलकर सामने आई है, वो पुलिस इस मामले में अब तक 46 लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। साथ ही आगे की कार्रवाई के साथ छापेमारी भी जारी है। ऐसे में अब आगे जो भी इस मामले को लेकर अपडेट आती है हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। बाकी खबरों को जानने के लिए देखते रहे Janta Junction. Camera handle Vishal कर रहे थे और मैं आपके साथ वंदना। धन्यवाद।